नमस्ते बच्चों, BK PRAVIN DESALE channel में आपका स्वागत है। इस चैनल पर पाँचवीं कक्षा से दसवीं कक्षा तक मैथमेटिक्स सहित और सब्जेक्ट के वीडियो अपलोड कर रहे हैं, तो बच्चों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करो। बच्चों, आज हम kisan ki atmakatha इस निबंध का अध्ययन करेंगे। भारत गांवों का देश है और मैं उन्हीं गांवों में रहता हूँ। लोग मुझे अन्नदाता कहकर सम्मान देते हैं, क्योंकि पूरे भारत में मेरे व मेरे जैसे अन्य किसानों द्वारा उत्पन्न किया हुआ अनाज लोग खाते हैं। मैंने अपना पूरा जीवन धरती माँ व अन्नदेव की सेवा में समर्पित कर दिया है। हमारा इतिहास बहुत पुराना है। सभ्यता के विकास से लेकर आज 21वीं सदी तक मैं अपने पुराने व्यवसाय से ही जुड़ा हुआ हूँ। पाषाण युग में मैं पत्थरों के औजारों से जमीन का सीना चीरकर अन्न उगाता था। लौह युग आया तो मैंने लोहे से बने कृषि उपयोगी यंत्रों से अपने काम को आगे बढ़ाया। आज अभियांत्रिकी क्रांति की वजह से हमारा कार्य कुछ सरल हो गया है, पर ज़्यादा आनंद आज भी मुझे अपने परंपरागत संसाधनों में ही आता है। वही हमारी पहचान भी है। देश विकास के नित नए सोपान चढ़ रहा है, इसके बावजूद भी आज हमारी पहचान एक गरीब के रूप में बनी हुई है। अन्नदाता होने के बाद भी कई बार अन्न की कमी की वजह से हमारे भाई आत्महत्या कर लेते हैं। प्राकृतिक प्रकोप जैसे अल्पवृष्टि, अतिवृष्टि, सूखा, अकाल, तूफान आदि हमारी साल भर की मेहनत पर पल भर में पानी फेर जाते हैं। सरकार द्वारा बनाई गई नीतियाँ या तो अपूर्ण है या उनको ढंग से लागू नहीं किया जाता है, जिससे हमें पूरी मदद भी नहीं मिल पाती। सरकार को हमारे लिए कुछ सोचना होगा। हम बस भगवान के भरोसे अपना और अपने परिवार का पालन कर पाने में असमर्थ हैं।
मैं और मेरे जैसे बहुत सारे छोटे किसान आज बहुत बुरी स्थिति से गुजर रहे हैं। ऐसे में हम अपने संरक्षण के लिए भगवान और शासन प्रशासन से बड़ी उम्मीद लगाए बैठे हैं। बस यही है एक kisan ki छोटी सी atmakatha।